सेट करना। दोस्तों, आप में से ज़्यादातर लोग कभी ना कभी किसी ना किसी थीम पार्टी में तो ज़रूर गए होंगे, या फिर खुद ही ऐसी कोई पार्टी ऑर्गेनाइज की होगी। ऐसी पार्टीज ना तो सिर्फ देखने में अलग और एक्साइटिंग लगती हैं, बल्कि हमारा काम भी बहुत आसान कर देती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि काम आसान कर देती हैं, इसका क्या मतलब हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, किसी भी काम के लिए एक Theme set कर लेने से उस काम को ऑर्गेनाइज करना बहुत आसान हो जाता है। जैसे कि अगर आप अपनी छोटी बेटी के लिए एक बर्थडे पार्टी थ्रो करने का प्लान कर रहे होते हैं तो आमतौर पर आप कंफ्यूज हो जाते हैं पार्टी किस तरीके की होनी चाहिए, क्योंकि बच्चों को बहुत तरीके की चीज़ें पसंद होती हैं। पर जैसे ही आप एक Theme तय कर लेते हैं, जैसे मिक्की माउस, तो आप बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं कि सारे अरेंजमेंट्स आपको मिक्की माउस से रिलेटेड ही करने हैं और आपके गेस्ट भी क्लियर हो जाते हैं कि उन्हें इस किस तरीके के कपड़े पहनकर जाना चाहिए और किस तरीके के गिफ्ट्स लेकर जाना चाहिए। ठीक इसी तरह ये Theme set करने की टेक्निक हम अपनी प्रोफेशनल फील्ड में भी अपना सकते हैं, जिसके लिए बिजनेस की दुनिया में ट्विटर कंपनी के को फाउंडर जैक डॉर्सी बहुत फेमस हैं। जैक कंपनी के बाकी एम्प्लॉयज़ की तरह ही मंडे टू फ्राइडे रोज़ ऑफिस आते हैं और आठ घंटे काम भी करते हैं, पर उनके काम करने का तरीका बाकी कंपनीज के मालिकों से बहुत अलग है। वो हफ्ते के कौन से दिन क्या काम करने वाले हैं ये पहले से ही फिक्स होता है, बिल्कुल एक Theme की तरह, और उनके असिस्टेंट्स उसी के हिसाब से उनके लिए काम तैयार रखते हैं। जैसे कि अगर मंडे का दिन जैक ने मैनेजमेंट मीटिंग्स और रिव्यू के लिए फिक्स कर रखा है, तो उनके असिस्टेंट्स उनके पास मंडे को सिर्फ उसी से रिलेटेड काम लेकर जाते हैं। इस टेक्निक को फॉलो करने से जैक के ऊपर कभी वर्कलोड का बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं बनता और उनके और उनके टीम वर्कफ्लो की एक बहुत क्लियर इमेज भी बनी रहती है। जानते हैं दोस्तों, काम करने का ये तरीका जैक के दिमाग में कहाँ से सूझा? जब वो स्कूल कॉलेज में पढ़ते थे तो एग्जाम्स की डेट शीट आने के बाद वो एक टाइम टेबल बनाते थे कि वो कब कौन से सब्जेक्ट पढ़ेंगे और किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देंगे, जैसा कि हम सभी लोगों ने अपनी स्टूडेंट लाइफ में किया है। पर ऐसा नहीं है दोस्तों कि वीकेंड्स पर जैक बिल्कुल फ्री रहते हैं या फ्री रहना पसंद करते हैं। वीकेंड्स के लिए भी उनका एक Theme set है, जहां पर वो उन छोटी-छोटी या इमरजेंसी कामों को निपटाने की कोशिश करते हैं जो मंडे टू फ्राइडे की उनकी Theme से बाहर होते हैं या किसी वजह से उनसे छूट गए होते हैं। अगर हम उनके Monday to Friday work theme को डिस्क्राइब करें तो मंडेज़ को वो मैनेजमेंट प्रॉब्लम्स और अरेंजमेंट्स पे काम करते हैं, ट्यूसडेज़ को वो प्रोडक्ट डेवलपमेंट पे काम करते हैं, वेंसडे को वो मार्केटिंग और कम्युनिकेशन ग्रोथ पर काम करते हैं, थर्सडेज़ को वो अपने सारे डेवलपर्स और बिजनेस पार्टनर से इंडिविजुअली मिलकर काम की अपडेट लेते हैं, उनके साथ प्रॉब्लम्स और सॉल्यूशंस भी डिस्कस करते हैं, और फ्राइडेज़ को वो नए रिक्रूटमेंट्स और कंपनी के कल्चर को डेवलप करने पर काम करते हैं।
डैन सुलिवन जो कि एक बहुत जाने माने एंटरप्रेन्योर कोच हैं, मतलब कि वो लोगों को एक अच्छा एंटरप्रेन्योर बनने के लिए ट्रेनिंग देते हैं। डैन अपनी ट्रेनिंग में इस Theme set करने के प्रोसेस को और भी ज़्यादा आसान बनाकर सिखाते हैं। वो बताते हैं कि हम अलग अलग दिनों के लिए अलग अलग Theme set करते हैं, तीन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए। पहला कि कौन कौन से दिन हमारे फोकस डेज होने चाहिए। फोकस डेज में हम उन सारे कामों पर फोकस करते हैं जिनसे डायरेक्टली हमारी कंपनी रेवेन्यू जनरेट करती है। इस दिन हम वो काम करते हैं जो हम सबसे बेस्ट कर सकते हैं और हमारे अलावा कोई और नहीं कर सकता। फिर आते हैं बफर डेज। इन दिनों में हम वो सारे रेगुलर ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज़ और प्रोसीजर्स फॉलो करने वाले काम करते हैं, जैसे मीटिंग्स कंडक्ट करना, लोगों में काम बांटना, पेपर वर्क कंप्लीट करना, नए लोगों की रिक्रूटमेंट और ट्रेनिंग वगैरह वगैरह। और फिर आते हैं फ्री डेज, जहां कहने के लिए तो आप काम से फ्री होते हैं और जो मन करता है वो आप कर सकते हैं, पर साथ ही साथ आपको अपने पेंडिंग पड़े हुए छोटे मोटे काम भी निपटाने होते हैं। अब अगर हम अपने ऑथर की बात करें तो उन्होंने भी अपने वर्किंग डेज को Theme के हिसाब से बांट रखा है। हफ्ते की शुरुआत यानी मंडे को वो मीटिंग्स रखना पसंद करते हैं और लोगों को काम बांटते और समझाते हैं। ट्यूसडे से फ्राइडे उनके फोकस डेज होते हैं, जहां वो किताबें लिखते हैं, नए नए ई लर्निंग कोर्सेज डिज़ाइन करते हैं और मार्केटिंग स्ट्रैटेजी पे काम करते हैं, क्योंकि इन्हीं चीज़ों से उनकी कंपनी डायरेक्ट रेवेन्यू कमाती है। और फिर सैटरडे टू संडे, जो कि उनके फ्री डेज होते हैं, उसमें वो अपने पेंडिंग बिल्स क्लियर करते हैं, ईमेल्स चेक करते हैं और अपने फैंस और रीडर्स के मैसेजेस का जवाब देते हैं। दोस्तों, ये Theme set करने वाली टेक्निक लाइफ और करियर के हर स्टेज पे आपकी मदद कर सकती है। जैसे कि अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं तो इसकी मदद से आप अपने प्रोडक्ट डेवलपमेंट और कस्टमर एक्विजिशन प्रोसेस में एक Theme set कर सकते हैं। अगर आप एक एग्जीक्यूटिव हैं तो बजाय कि आप सारी मीटिंग्स एक ही दिन में करें, आप एक फिक्स्ड Theme के तहत अलग अलग दिन के लिए अलग अलग मीटिंग्स शेड्यूल कर सकते हैं, जिससे आप थोड़ा फ्री टाइम खुद के सोचने के लिए भी बचा सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो इसकी मदद से आप अपनी पढ़ाई और खेल कूद, मौज मस्ती के बीच एक सही बैलेंस बना सकते हैं। और अगर आप एक हाउस वाइफ या हाउस हस्बैंड हैं तो हर वीक के खाने के लिए आप एक अलग Theme डिज़ाइन कर सकते हैं, जिससे आपके घर में हमेशा एक अच्छा माहौल बना रहेगा, क्योंकि ज़्यादातर घरों में खाने का टाइम ही एक ऐसा टाइम होता है जहां सारे लोग एक जगह एक साथ बैठते हैं। दोस्तों, अगले चैप्टर में हम जानेंगे कि आपकी मॉर्निंग रूटीन किस तरह से आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को अफेक्ट करती है, इसे कैसे बेहतर बनाया जा सकता है और इससे हमारी सक्सेस का क्या लेना देना है। तो सेट करना।